So hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरा नाम भरत और आज इस वीडियो के अंदर हम जो है बात करने वाले हैं iOS 16 जो अपडेट आने वाला है जल्दी ही नए फ़ोन्स के ऊपर, तो उसी के बारे में डिटेल में जो आज बात करते हैं इस वीडियो के अंदर। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले बात करते हैं कि कब या फिर कौन-कौन से फ़ोन्स में जो है iOS का अपडेट आने वाला है। तो iOS 16 का जो अपडेट है वो आईफोन 8, 10 और उससे ऊपर के जितने भी मॉडल्स हैं उन्हीं में देखने को मिलने वाला है और काफ़ी जल्दी जो है देखने को मिलने वाला है। iOS 16 मोस्ट प्रोबेबली जो है अगस्त के महीने में जो है आपको देखने को मिल सकता है iOS 16 का अपडेट। तो ज़्यादातर फ़ोन्स में एक साथ ही रिलीज़ हो जाएगा। तो अभी तो रिलीज़ नहीं हुआ है क्योंकि अभी बीटा वर्जन चल रहा है यहाँ पर, तो बहुत ही जल्दी काफ़ी सारे फ़ोन्स में जो है ये अपडेट आ जाएगा और जिनमें नहीं आया है उनमें अगस्त या फिर last to last first week of September तक जो है ये अपडेट जहाँ तक है आ जाएगा, क्योंकि आईफोन 14 भी जो है जल्दी ही लॉन्च होने वाला है, तो इसकी वजह से कंपनी को जो है जल्दी ही ये फ़ोन के जो अपडेट है वो लॉन्च करना पड़ेगा। तो आईफोन 14 जो है iOS 16 इंस्टॉल्ड ही आएगा पहले से, तो बाकी फ़ोन्स में भी जो है आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी बात करें अगर आईफोन सिक्स एस या सिक्स एस प्लस जैसे मॉडल्स की, तो इसमें अनफॉर्चुनेटली अब आपको iOS 16 का जो अपडेट है वो देखने को नहीं मिलेगा। इसके अलावा आईफोन 7 पे भी जो है क्वेश्चन मार्क है अभी तो, तो शायद ही देखने को मिले हमें। 99% चांसेस तो यही हैं कि नहीं देखने को मिलेगा, बट अगर किस्मत अच्छी हुई तो हो सकता है देखने को मिल जाए। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट करके हमें ज़रूर से बताइए, क्या आना चाहिए या फिर नहीं आना चाहिए। तो यहाँ पर जो प्रीव्यू की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर पर्सनल इज़ पावरफुल पहले से ये बताया गया है, पहले से भी ज़्यादा जो है इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं, इसी साल आ जाएगा। और यहाँ पर सबसे मेजर इम्प्रूवमेंट जो है लॉक स्क्रीन के अंदर किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हो काफ़ी सारी जो है कस्टमाइजेशन की गई है। नॉर्मली एंड्रॉयड फ़ोन्स में इतनी कस्टमाइजेशन मिला करती थी, लेकिन अब आईफोन ने भी जो है अपने आप को अपग्रेड कर लिया है इस मामले में, और काफ़ी सारी चीज़ों में जो है अपग्रेड आपको देखने को मिलने वाला है। तो लॉक स्क्रीन जो है सबसे पहला है जहाँ पर आपको जो है अपग्रेड देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर आप कस्टमाइज्ड वॉलपेपर्स लगा सकते हो, विजेट्स लगा सकते हो, शॉर्टकट चीज़ें लगा सकते हो, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो है आप लगा सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर विजेट्स जो है आप लगा सकते हो, जिसके अंदर आपको एयर क्वालिटी इंडेक्स दिखाएगा। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें जो है आपको देखने को मिलती रहेगी, जैसे कि बैटरी का लेवल, वेदर, कैलेंडर, डेट और अलार्म। तो ये सारी चीज़ें आपको विजेट्स आपकी लॉक स्क्रीन पर ही देखने को मिल जाएगी। मल्टीपल लॉक स्क्रीन भी आप जो है यहाँ पर सेट कर सकते हो, तो ये भी ऑप्शन आपको मिल गया है। इसके अलावा नोटिफिकेशंस में भी जो है पहले से इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। यहाँ पर एक साथ स्टैक करके जो है आप उनको रख सकते हो या साइड में कर सकते हो। बॉटम में जो है अब आपको दिखाई देंगे, तो आपको जो है टच करने में भी आसानी रहेगी। पहले पूरा ऊपर से नीचे तक लिस्ट आती थी, अब चाहो तो आप स्टैक करके उनको नीचे एक साथ रख सकते हो और देख सकते हो एक एक करके।
इसके अलावा लाइव एक्टिविटी भी आप देख सकते हो अपनी लॉक स्क्रीन के ऊपर। तो जो भी गाना वगैरह प्ले हो रहा होगा या फिर फूड डिलीवरी कोई कोई सर्विस आपने कर रखी है तो वो भी आपको जो है दिखाई देगी और गाने वगैरह चेंज करना वो सारी चीज़ें भी आप जो है अपनी लॉक स्क्रीन से ही कर सकते हो। इसके अलावा फोकस मोड भी यहाँ पर दिया गया है, जिसका मतलब है एक तरह से डू नॉट डिस्टर्ब मोड, या फिर आपको इंपॉर्टेंट वर्क कर रहे हो एक घंटे या दो घंटे के लिए तो वहाँ पर आपको जो है ये फोकस मोड हेल्प करता है। तो आप जो है इस तरह के फीचर्स का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर फोकस फ़िल्टर का भी जो है ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पर कौन-कौन सी चीज़ें आनी चाहिए, कॉल आना चाहिए नहीं आना चाहिए, मैसेज कोई भी आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, उस तरह की चीज़ों के बारे में बताएगा। आई क्लाउड शेयर्ड फ़ोटो लाइब्रेरी, तो यहाँ पर कस्टमाइज़ किया गया है आई क्लाउड को भी, जिसके अंदर आपकी सारी फ़ोटोज़ वगैरह शेयर रहती हैं। तो वहाँ पर जो है आप और भी आसानी से जो है अपनी फ़ोटोज़ को शेयर कर पाओगे लाइब्रेरी में या किसी अदर पर्सन को। इसके अलावा एडिट्स में भी जो है और अच्छे से आप कर पाओगे। यहाँ पर जो है एडिट करने में भी इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं या फ़ोटो को डिलीट करने में भी जो है काफ़ी सारे इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। तो ये मेजर इम्प्रूवमेंट्स यहाँ पर देखने को मिले हैं। इसके अलावा मैसेज की अगर बात करें तो मैसेज में भी जो है आपको पहले से ज़्यादा इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिलने वाले हैं। टाइपिंग एक्सपीरियंस भी आपका जो है ऑल टुगेदर बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव होने वाला है। तो ये चीज़ भी काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर लोग जो है कई बार गूगल कीबोर्ड डाउनलोड करके जो है टाइप करते थे। तो अब देखने वाली बात होगी कि एप्पल का जो कीबोर्ड है उसमें क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं। तो यहाँ पर एडिट करना पहले से और मैसेज को सेंड करना और भी आसान हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर देखते हैं और क्या-क्या चीज़ें इम्प्रूव की गई है। तो शेयर प्ले करके जो ऑप्शन आता है मैसेज में उसको इम्प्रूव किया गया है। कोलैबोरेशन करते हैं आप एक साथ तीन चार जने या पाँच छः जने बात करते हैं तो वो भी आप कर पाएंगे। मेल करते हुए भी आपको जो थोड़ा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। न्यू मेल बॉक्स फीचर यहाँ पर दिया गया है। सफारी में भी अब पास की आएगी, तो यहाँ पर अगर आप अपना ब्राउज़र ओपन कर रहे हैं तो उसमें भी आप जो है लॉक लगा सकते हैं। इसके अलावा शेयर टैब ग्रुप्स, यहाँ पर आप जो है ग्रुप्स में बांट सकते हैं टैब को। और इंटेलिजेंस यानी कि एआई का भी यूज़ किया गया है। तो काफ़ी सारी चीज़ों में जो है आपको जो है इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि बैकग्राउंड जो है हट जाएगा, सिर्फ आपको जैसे फ़ोटो को ही शेयर करना है तो इस तरह से जो है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। Specially live text for video, तो यहाँ पर जो है लाइव टेक्स्ट कर सकते हो। Pause a video on any frame that contains text to use familiar interaction like copy, translate, look and share. तो इस चीज़ में भी जो इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है। लाइव टेक्स्ट क्विक एक्शंस और यहाँ पर जो है कॉल, फ़ोन नंबर्स, ये सब चीज़ों में भी जो इम्प्रूवमेंट किया गया है। ईजी हो जाएगा कॉल नंबर ढूंढना, कोई भी वेबसाइट ढूंढना या फिर लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना। तो ये सारी चीज़ें भी जो है इम्प्रूव की गई है कैमरे के थ्रू।
इसके अलावा सीरी जो है उसमें भी कुछ इम्प्रूवमेंट्स किए जाएंगे और कोई भी सेटअप की जो है ज़रूरत नहीं होगी। Run shortcut with Siri as soon as you install an app, no shortcut no setup required. तो यहाँ पर किसी भी सेटअप की ज़रूरत नहीं होगी। डिक्टेशन आप कर सकते हो, यहाँ पर बोल बोल के भी जो है अपने इमोजीज ले के आ सकते हो या फिर कुछ भी टाइप कर सकते हो। तो ये चीज़ें आप दोनों तरफ से कर सकते हो, सीरी से भी और अपने कीबोर्ड से भी। मैप्स में भी जो है अब आप इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। यहाँ पर मल्टी स्टॉप रूटिंग, यानी कि आप अगर दो जगह रुकना चाहता है कोई इंसान तो वहाँ पर आप लोकेशन सेट कर सकते हो। वॉलेट में भी इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं और ये है आपकी नई होम स्क्रीन। तो iOS 16 जो है ऑल टुगेदर एक डिफरेंट एक्सपीरियंस होने वाला है। भर भर के जो है यहाँ पर इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं, हेल्थ और फिटनेस में भी इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। तो लिस्ट इतनी ज़्यादा लंबी है कि जब इसका वीडियो बनेगा तो काफ़ी लंबा जो है वीडियो बनने वाला है। कार प्ले के अंदर भी जो है यहाँ पर इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं, जैसे आप अपने कार में गाने सुनते हैं। प्राइवेसी और सिक्योरिटी तो आप मान के चल सकते हो, ये सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है आईफोन का, तो उसमें भी जो है इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं। एक्सेसिबिलिटी में भी इम्प्रूवमेंट्स किए गए हैं, डोर डिटेक्शन और यहाँ पर गेमिंग के मामले में भी इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिलने वाले हैं। तो ये सारे ही फीचर्स जो है आपको अब मिलने वाले हैं आईफोन के अंदर, iOS 16 के अंदर। तो ये सारे फीचर्स जो है डाले गए हैं। आप लोगों को कैसे लगे कमेंट करके जो है फ्रेंड्स ज़रूर से बताइएगा। ये सारे फीचर्स यहाँ पर एप्पल ने अपनी वेबसाइट पे डाल दिए हैं। वेदर ऐप हो गया, इमोजीज़ हो गया, कलर हो गया, हर एक चीज़ में जो है आपको इम्प्रूवमेंट्स देखने को मिलने वाले।